धर्म हो या विज्ञान, गौवंश की महत्ता किसी भी क्षेत्र में कमतर नहीं है। विभिन्न शोध ये बताने के लिए काफी हैं कि भारतीय गौवंश मानव जाति के लिए अलौकिक और अनुपम वरदान है। हालांकि वैज्ञानिक शोधों के ही दूसरे पहलू पर नजर दौड़ाई जाए तो कई बार ये तक पता चला कि गाय के दूध से कैंसर जैसे रोग जनित होते हैं। बेशक यकीन करना मुश्किल है, सच भी है, लेकिन सिर्फ आधा सच। इससे आगे का सच जानना भी जरूरी है, क्योंकि बहुत कम लोग ये जानते हैं कि दुनिया में दो तरह का गौवंश होता है। एक वो जिनके उत्पाद इंसान को बर्बाद कर सकते हैं, तो दूसरे के आबाद। पहला गोवंश ए वन टाइप का है और दूसरा A two type. Research से यह साफ हो चुका है कि अधिकांश विदेशी गौवंश ए वन टाइप हैं, जिनके उत्पाद नुकसानदेह हैं। ऑकलैंड की ए टू कॉर्पोरेशन और साइंटिस्ट कोरिन लैक मैकने के मुताबिक ए वन टाइप की गायों के दूध में beta-casein ए वन होता है, जिससे हमारे शरीर में insulin growth hormone factor one का निर्माण तेजी से होने लगता है। साथ ही इससे कई तरह के कैंसर जनित रोग होने की पुष्टि हुई है। हेल्थ जनरल न्यूजीलैंड के मुताबिक ए वन टाइप के दूध से हार्ट डिजीजेस, मानसिक रोग, शुगर, गठिया जैसे रोग होने की संभावना रहती है। एक सर्वे के मुताबिक स्वीडन, यू के, ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड में ए वन टाइप का दूध इस्तेमाल करने से लोगों में हार्ट डिजीज और शुगर डिजीज के ग्राफ में तेजी से बढ़ोतरी देखने को मिली है। वहीं फ्रांस और जापान में ए टू टाइप का दूध पीने से ऐसे मामलों में कमी देखी गई। अब सवाल यह है कि ए वन और ए टू टाइप की गायों की पहचान कैसे हो। पश्चिमी वैज्ञानिकों के मुताबिक हॉलिस्टीन, रेड डेनिश और Friesian breed A one type की हैं, यानी विदेशी नस्ल की गाय ए वन कैटेगरी की हैं, जो फायदेमंद कम और नुकसानदेह ज्यादा हैं। वहीं बात अगर ए टू टाइप की गायों की करें तो दुनिया के लिए ऐसी गाय देने का श्रेय सिर्फ भारत को है, जिसे आज बहुत से देश समझने भी लगे हैं। ब्राजील, जिसके पास एक भी भारतीय नस्ल की गाय नहीं थी, उसी मुल्क में चंद भारतीय गायों को आयात कर आज ऐसी करीब चालीस लाख गाय तैयार कर ली गई हैं, जिनमें से बहुत सी अब यूरोपीय देशों में निर्यात की जा रही हैं।
आज सोलह से ज्यादा पश्चिमी देशों में भारतीय गाय के आर्थिक महत्व के चलते लाखों की तादाद में पाला जा रहा है। भारतीय गौवंश का महत्व इस बात से भी साबित हो जाता है कि अकेले अमेरिका ने इन गायों पर रिसर्च के लिए बीस हजार करोड़ खर्च किए हैं। वहीं दुनिया के दूसरे मुल्क भी भारतीय गौवंश पर न केवल रिसर्च कर रहे हैं, बल्कि भारतीय मूल की गायों से स्थानीय गायों की ब्रीडिंग करा रहे हैं ताकि उनकी गायों की नस्ल बेहतर की जा सके। अमेरिका और ब्रिटेन जैसे विकसित देशों में A two type गाय के दूध की डिमांड तेजी से बढ़ रही है, क्योंकि वहां के लोग इस बात को जान चुके हैं कि ए वन टाइप का दूध उनकी सेहत के लिए ठीक नहीं। दूसरी तरफ हमारा देश है जहां अपनी नस्ल को बचाने और उसे उन्नत करने की बजाय विदेशी नस्ल यानी ए वन टाइप गौवंश से क्रॉस ब्रीडिंग करवाई जा रही है और यही वजह है कि ऐसा करने से हमारी भारतीय नस्ल बर्बाद होती जा रही है।